हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है my KC point में। फ्रेंड्स, आज है 11 फरवरी और 11 फरवरी से जितने भी important current affairs के क्वेश्चंस बनेंगे उन सभी को इसमें डिस्कस करेंगे। साथ ही इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हो सकते हैं सभी फैक्ट्स को भी डिस्कस करेंगे। तो पहला प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? इसका हमारा राइट आंसर है डी, नागोजी ओकोजो इवेला को हाल ही में पहली महिला महानिदेशक बनाया गया है। नाइजीरिया अर्थशास्त्री नगोजी ओकोजो इवेला को विश्व व्यापार संगठन के महानिदेशक के रूप में चुना गया है और ये इस संगठन का नेतृत्व करने वाली पहली महिला और साथ ही पहली अफ्रीकी भी होगी। बात किया गया इसमें डब्ल्यू टी ओ की, तो डब्ल्यू टी ओ का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन। इसकी स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी को हुई थी। इसके मुख्यालय है जिनेवा, जो कि स्विट्जरलैंड में है। इसके सदस्य देश हैं एक सौ चौंसठ और इसके महानिदेशक नागोजी ओकोजो इवेला हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, 10 फरवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2021 के कौन से संस्करण का उद्घाटन करेंगे? इसका हमारा राइट आंसर है बी, बीसवें संस्करण का उद्घाटन करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 10 फरवरी को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2021 के बीसवें संस्करण का उद्घाटन किए। यह शिखर सम्मेलन 10 से 12 फरवरी के बीच में आयोजित किया जाएगा। नई दिल्ली स्थित the energy and resources institute की ओर से आयोजित यह बीसवां शिखर सम्मेलन है, जिसमें विश्व में सतत विकास को लेकर 2 दिनों तक चर्चा होगी। इस शिखर सम्मेलन का आयोजन जलवायु परिवर्तन के खिलाफ लड़ने के लिए सरकारों, शिक्षाविदों, व्यापारिक नेताओं, जलवायु वैज्ञानिकों, सिविल सोसाइटी और युवाओं को एक साथ लाने के उद्देश्य से किया जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, किस राज्य की सरकार ने शिशु मृत्यु दर को कम करने के लिए एस ए ए एन एस अभियान को शुरू किया है? इसका हमारा राइट आंसर है डी, मध्य प्रदेश की राज्य सरकार के द्वारा इस अभियान की शुरुआत की गई है। बात किया गया है इसमें एस ए ए एन एस की, तो इसका फुल फॉर्म होता है social awareness and action to neutralise pneumonia successfully अभियान को शुरू की गई है। इस अभियान का मुख्य उद्देश्य है शिशुओं में निमोनिया के कारण मृत्यु दर को कम करना है। इस अभियान के तहत एक रणनीति बनाई जा रही है जिसमें चिकित्सा कर्मचारियों को प्रशिक्षित किया जा रहा है। बात किया गया इसमें मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। इसकी स्थापना 1 नवंबर उन्नीस सौ ईस्वी को हुई थी और इसके मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, जो कि बीजेपी पार्टी से हैं। गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल और मुख्य न्यायाधीश हैं मोहम्मद रफीक। लोकसभा सीट है उनतीस, राज्यसभा सीट है ग्यारह, विधानसभा सीट है दो सौ तीस। पांच पड़ोसी राज्य भी है, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात। कर्क रेखा भारत के मध्य राज्य से होकर गुजरती है और कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर निकलती है। ये आठ राज्य हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। मध्य प्रदेश ने एक जिला एक शिल्प अभियान की भी शुरुआत किया है। नेक्स्ट प्रश्न है, असम लोक सेवा आयोग एपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इसका हमारा राइट आंसर है ए राजीव कुमार बोरा को असम लोक सेवा आयोग का नए अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। बात किया गया है इसमें असम लोक सेवा आयोग यानी एपीएससी की, तो इसका फुल फॉर्म होता है असम पब्लिक सर्विस कमीशन। इसकी स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को हुई थी और इसकी मुख्यालय है असम। अध्यक्ष राजीव कुमार बोरा हाल ही में बने हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, जनवरी 2021 के लिए किसे ICC player of the month award से सम्मानित किया गया है? इसका हमारा राइट आंसर है ए ऋषभ पंत को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। भारतीय क्रिकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत को पहले ICC player of the month award 2021 से सम्मानित किया गया है। ऋषभ पंत को जनवरी 2021 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दो टेस्ट मैचों में उनके शानदार प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया गया है, जिसमें उन्होंने सिडनी में संतानवे और ब्रिस्बेन में नवाद 89 रन बनाकर भारत को सीरीज जिताने में अहम भूमिका निभाई थी। बात किया गया इसमें आईसीसी की, तो इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। विश्व में क्रिकेट मैच आईसीसी रेगुलेट करता है और इसके हिंदी में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद कहा जाता है। इसकी स्थापना 15 जून 1909 ईस्वी को हुई थी और इसकी मुख्यालय है दुबई, जो कि संयुक्त अरब अमीरात में है। इसके अध्यक्ष हैं ग्रेग बार्कले और इसके सीईओ मनु साहनी हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में सीआरपीएफ की कोबरा कमांडो यूनिट में पहली बार महिला टीम को शामिल किया गया है। वर्तमान में सीआरपीएफ के अध्यक्ष कौन हैं? इसका हमारा राइट आंसर है बी आनंद प्रकाश महेश्वरी सीआरपीएफ के अध्यक्ष हैं वर्तमान टाइम में। बात किया गया इसमें कोबरा कमांडो यूनिट की, तो commando battalion for resolute action को खुफिया आधारित जंगल युद्ध संचालन के लिए वर्ष 2009 में सीआरपीएफ के तहत स्थापित किया गया था। अब तक इस बल में पुरुष इकाई थी और यह पहली बार है कि महिला कर्मियों को एक दल को इसमें शामिल किया गया है। चौंतीस सीआरपीएफ महिला कर्मियों की एक टुकड़ी को इसमें विशेष जंगल युद्ध कमांडो बल कोबरा में शामिल किया गया है। टुकड़ी को जल्द ही देश के नक्सल विरोधी अभियान ग्रिड में तैनात किया जाएगा। बात किया गया है इसमें सीआरपीएफ की, तो इसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल। इसकी स्थापना 27 जुलाई उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को हुई थी और इसकी मुख्यालय है नई दिल्ली। अध्यक्ष हैं आनंद प्रकाश महेश्वरी और इसकी मोटो है सेवा और निष्ठा। इसके महानिरीक्षक कौन है? तो पीएस रानी पसे इसके महानिरीक्षक हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सी कंपनी लद्दाख में भारत की पहली भूतापीय ऊर्जा परियोजना का निर्माण करेगी? इसका हमारा राइट आंसर है बी, ओएनजीसी के द्वारा लद्दाख में भारत की पहली भूतापीय ऊर्जा परियोजना की निर्माण की जाएगी। भूतापीय ऊर्जा नवीकरणीय है क्योंकि यह पृथ्वी के आंतरिक भाग से निकलने वाली गर्मी से शक्ति उत्पन्न करती है। सौर और पवन ऊर्जा के विपरीत भूतापीय ऊर्जा दिन में 24 घंटे और वर्ष में 365 दिन उपलब्ध हैं। भूतापीय ऊर्जा कोयले और तेल की तुलना में 80% कम ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन भी करती है। भारत की पहली भूतापीय विद्युत परियोजना तेल और प्राकृतिक गैस निगम द्वारा पूर्व लद्दाख के पुगा गांव में लागू की जाएगी। भूतापीय विकास परियोजना के रूप में जानी जाने वाली परियोजना को तीन चरणों में लागू किया जाएगा और इसे 2022 के अंत तक चालू करने की योजना है। इस परियोजना के पहले चरण एक मेगावाट बिजली उत्पन्न क्षमता लगाई जाएगी और 100% मुफ्त बिजली आम जनता को आपूर्ति कराई जाएगी। इसमें बात किया गया है ओएनजीसी की, तो इसका फुल फॉर्म होता है oil and natural gas corporation, तेल और प्राकृतिक गैस निगम। इसकी स्थापना 14 अगस्त 1956 ईस्वी को हुई थी। इसकी मुख्यालय है नई दिल्ली। इसके MD and CEO Shashi Shankar हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, रक्षा मंत्रालय ने software refined radio tactical ship borne system की खरीद के लिए किस भारतीय कंपनी के साथ समझौता किया है? इसका हमारा राइट आंसर है डी, भेल के साथ समझौते किया गया है। बात किया गया इसमें भेल की, तो भेल का फुल फॉर्म होता है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को हुई थी। मुख्यालय है बेंगलुरु और इसके MD and CEO M V Gautam हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, स्टीव स्मिथ ने अपने करियर में तीसरी बार एलन बॉर्डर मेडल जीता है। स्टीव स्मिथ किस देश के क्रिकेटर हैं? इसका हमारा राइट आंसर है बी, ये ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं। पूर्व ऑस्ट्रेलियाई कप्तान स्टीव स्मिथ ने साल 2020-21 के ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट अवार्ड में अपने करियर का तीसरा एलन बॉर्डर मेडल जीता है।
एलन बॉर्डर मेडल आखिरी सीजन के सबसे बेहतरीन पुरुष ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर को उनके साथी क्रिकेटरों, मीडिया और एम्पायरों द्वारा वोटिंग के बाद प्रदान किया जाता है। बात किया गया इसमें ऑस्ट्रेलिया की, तो इसकी राजधानी है कैनबरा, करेंसी है डॉलर। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्र सरकार ने किस राज्य के श्री विल्लीपुथुर मेगामलाई अभ्यारण्य को टाइगर रिजर्व बनाने को मंजूरी दे दी है? इसका हमारा राइट आंसर है डी, तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य के श्री विल्लीपुथुर मेगामलाई अभ्यारण्य को टाइगर रिजर्व बनाने की मंजूरी दे दी है। नया मेघामलाई श्री विल्लीपुथुर टाइगर रिजर्व के साथ जंगलों की बेहतर सुरक्षा होगी। बात किया गया इसमें तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई, मुख्यमंत्री हैं के पलानी स्वामी, गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित और मुख्य न्यायाधीश हैं संजीव बनर्जी। इनके तीन पड़ोसी राज्य हैं केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। लोकसभा सीट है उनचालीस, राज्यसभा सीट है अठारह और विधानसभा सीट है दो सौ चौंतीस। दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना तमिलनाडु में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, चौदहवां अंतर्राष्ट्रीय बाल फिल्म महोत्सव कहाँ संपन्न हुआ है? इसका हमारा राइट आंसर है ए, बांग्लादेश में संपन्न हुआ है चौदहवां अंतर्राष्ट्रीय बाल फिल्म महोत्सव। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न हैं सभी प्रश्न आपके नेक्स्ट एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो आई होप यह वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।